tum Mera kahana nahi manate ho। इस सेंटेंस की english जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को शुरू से english में ट्रांसलेट करना सीखते हैं। तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में है नहीं मानते हो, तो जब हिंदी सेंटेंस के अंत में ते हो, ता है, ती है आता है तो ऐसे सेंटेंस presentindefinitesentence के नियम से english में ट्रांसलेट होते हैं। ये सेंटेंस है नेगेटिव, तो presentindefinite के नेगेटिव सेंटेंस को english में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर है, पहले लिखना है सब्जेक्ट, और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है तुम, तो पहले हम लिखेंगे तुम की english you, उसके बाद डू या डज में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे सब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ पे डू रहेगा। उसके बाद हम लिखेंगे डू के बाद नेगेटिव है इसलिए नॉट, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब। वर्ब है इस सेंटेंस का कहना नहीं मानते हो, कहना मानना या आज्ञा मानना को english में ओबे कहते हैं। तो नॉट के बाद लिखेंगे ओबे, उसके बाद हम लिखेंगे जो भी ऑब्जेक्ट या जो भी अदर वर्ड्स होते हैं। तो इस सेंटेंस में है मेरा, तो यहाँ पे मेरा की english लिखेंगे me. You do not obey me, tum Mera kahana nahi manate ho। इस सेंटेंस की english है you do not obey me, you do not obey me. यदि सेंटेंस होता tum Mera kahana kyon nahi manate ho, इस सेंटेंस की english why do you not obey me, why do you not obey me. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट hinditoenglishtranslation के वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसे hinditoenglishtranslation की वीडियो टाइम पर मिलती रहे।